सोचिए यहाँ पर आपके मृत्ति होगी तो डायरेक्ट स्वर्ग में जाओगे यहाँ जब आप जलाए जाओगे कितना आनंद आएगा यहाँ जलने में अत्या धुनिक है एक दम और इलेक्ट्रिक वाला है तो भुकाई मटाईं ना लगी डायरेक्ट चल देगा हरार महादे स्वर्ग जाओगे लेकिन स्वर्ग वही जाएगा जो सबेरे यहाँ पैखाना नहीं करेगा राप्ति नदी माई बहुत अलेगे यहाँ का होत रहे है पुरा गाउं के मालूम बाद कि भोरे भोरे सब लोग आ जाते थे यहाँ और राप्ति नदी माई के भी कितना दुखोथ होई और आज यह जो भव्य माहौल बनलवा सोचिए यहाँ पर आपके मृत्य होगी तो डायरेक्ट स्वर्ग में जाओगे यहाँ जब आप जलाए जाओगे कितना आनंद आएगा यहाँ जलने में आत्या धुनिक है एकदम और इलेक्ट्रिक वाला है तो भुकाई मटाइम ना लगी तो डायरेक्ट चल जाओगे हरा और महादे स्वर्ग जाओगे लेकिन स्वर्ग वही जाएगा जो सबेरे यहाँ पैखाना नहीं करेगा यह जो करोडों रुप्या फूका गया है वो जो महाराजी हजारों करोड दे दिये उत्तर प्रदेश के देतारंग पुर्वांचल के देतारंग सलक्स्ते लेके हर चीज किको एक निस्वार्त त्यागी है जिनको कुछ नहीं चाहिए जैसे हमारे प्रधान मंत्री वैसे हमारे योगी जी जोन-जोन हम राज्य में जाईला सब हमके का कहाना मालूम हो मैं तेलगु फिल्म भी करता हूं मैं हर भाषा में काम करता हूं को पता है हमको सब लोग जन्मिनली बोलते हैं महाराज जी के तरह हमारे को मुख्यमंत्री चाहिए हमारे प्रदेश में ऐसा मुख्यमंत्री होना अरे हम बोले महराजी के कितना रूप में कितना उंकर भाई एक ही महराजी है ना हर राजी में कैसे मुख्यमत नहीं रहे हम बोले हमारे उत्तर प्रदेश के लिए बहुत जरूरी बाव कहा है कि सब लोग बहुत सारे लोग राम नाम की यात्रा पर चल गए कुछी लोगन का स अब कुछ समझ गया कितना शांती चल रहा है देखने रहो उत्तर प्रदेश में कितना कानून शांती माफिया लोग पाताल में चले गए निपाल चले गए उपर चले गए बच्चे लोगों की पढ़ाई भर्म चिटी रोजगार हर चौमक हर तरीके से अब सोची और महराजी करते हैं हम सोची लगे आज हमें चिठी लिखी महराजी के मालूपड़ा अफ़बार में हुआ जाला कि आप ये महराजी ये भी बना रहे हैं हम सोचत रहें कि सडकिया ऑलके आजहने बोलुए यह बोलुगा ? इब्रीज्फ खातिर आजसे तो 24 घनटा महराज्जी आप लोगों के लिए दे दिए आ हैं तो आप लोगों का फर्ध है क्योंकि आप लोगों ने भी महराजीरका शबा महराजी की बाद आर चाहिए, वापस वही के बरकरार रखा महाराज जी को खाली क्या चाहिए महाराज जी को क्या चाहिए महाराज जी को झाल झाल